सब्सक्राइब कीजिए techno Vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। सो फाइनली Oppo वालों ने अपने Oppo Reno 10 के अंदर ColorOS 13.1 based on Android 13 का new software update rolling out करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन-कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही इसका बैटरी परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसका गेम परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है। इसके अलावा इस अपडेट को करने के बाद और क्या कुछ न्यू चेंजेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं इस अपडेट का फुल रिव्यू देने वाला हूँ दोस्तों, तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर बग्स और फीचर्स वगैरह के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप डिवाइस डिटेल चेकआउट कर सकते हैं। उसके लिए हम चलते हैं सेटिंग के अंदर नीचे की साइड अबाउट डिवाइस में। यहाँ पर ऊपर की साइड में देखेंगे आपको ColorOS के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है और Oppo Reno 10 का मॉडल नंबर CPH2531 देखने को मिलता है। बात की जाए इस अपडेट के बेसिक इंफॉर्मेशन की, तो यहाँ पर आपको 13.1.1.145 ब्रैकेट में EX01 करके न्यू अपडेट देखने को मिलता है। और इस अपडेट का जो साइज है वो आपको 35 या 36 MB के आसपास देखने को मिलता है। और ये आपको ColorOS 13.1 के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके एंड्रॉयड सिक्योरिटी पेज की, तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 13 के अपडेट के साथ 5 जुलाई 2023 का latest enhance Android system security देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर ऑप्टिमाइज करके इम्प्रूव कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो डायनामिक कंप्यूटिंग इंजन है उसको और भी ऑप्टिमाइज और इम्प्रूव किया है, जिससे कि battery life, apps experience, speed, stability, साथ ही apps opening, closing, swiping up down और भी बेटर एक्सपीरियंस के साथ काफी फास्ट और स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। इस अपडेट को करने के बाद मेरे को अभी तक कोई भी लैगिंग इशू देखने को नहीं मिला है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर, मोबाइल नेटवर्क के अंदर। यहाँ पर दोस्तों मोबाइल नेटवर्क के कनेक्शन को इम्प्रूव कर दिया है, उसकी स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया है, जिससे कि जो नेटवर्क अप डाउन वगैरह का प्रॉब्लम होता था वो यहाँ पर फिक्स हो चुका है। आपको बेटर एक्सपीरियंस के साथ मोबाइल नेटवर्क कनेक्शन देखने को मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कैमरा के अंदर यहाँ पर दोस्तों जो कैमरा का परफॉर्मेंस है उसको और भी बेटर कर दिया है। साथ ही कैमरा ऐप्स का ओपनिंग क्लोजिंग उसको भी यहाँ पर फास्ट किया है। इसके अलावा इंडोर में फोटो वगैरह लेने पर पोर्ट्रेट मोड में प्रॉपर वे में फोटो नहीं आता था तो उसको भी यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर एक्सपीरियंस के साथ कैमरा यूज करने को मिलता है। साथ ही फास्ट और स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलते हैं दोस्तों सेटिंग के अंदर, नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के अंदर। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको स्मार्ट सजेशन का फीचर्स देखने को मिलता है। तो ये फीचर्स दोस्तों जनरली करता क्या है कि अगर आप इस फीचर्स को ऑन करते हैं तो आपको यहाँ पर notification drawer, status bar, lock screen या फिर कहिए कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में राइडिंग, हाइलिंग या फिर फूड डिलीवरी वगैरह को शो करता है। ये फीचर्स दोस्तों जो आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में म्यूजिक प्लेबैक और फूड डिलीवरी वगैरह का ऑप्शन दिया है, उसी प्रकार ये फीचर्स भी यहाँ पर आपको always on display, notification drawer, status bar या फिर लॉक स्क्रीन में शो होता है। और इसमें भी आपको राइडिंग, हाइलिंग और फूड डिलीवरी का ऑप्शन दिया है। साथ ही दोस्तों ये features notification and status bar के साथ यहाँ पर आपको स्पेशल फीचर्स में भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पर से भी आप ये फीचर्स को ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों फिंगरप्रिंट के अंदर। यहाँ पर दोस्तों फिंगरप्रिंट का जो स्पीड है वो पहले काफी कम देखने को मिलता था। साथ ही दोस्तों अगर आप स्क्रीन को ऑफ करते थे तो जो फिंगरप्रिंट का आइकन है वो थोड़ा स्लो देखने को मिलता था, वो प्रॉपर शो नहीं होता था। तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पर इम्प्रूव करके और भी बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको फिंगरप्रिंट का स्पीड और इनरोलमेंट जो है आपको काफी फास्ट देखने को मिलता है। पहले से यहाँ पर काफी इम्प्रूव देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों टच कंट्रोल के अंदर। यहाँ पर दोस्तों जो फोन है वो कभी-कभी या कुछ-कुछ टाइम पर जो है टच को प्रॉपर वे में रिस्पांस नहीं करता था, तो उसको भी यहाँ पर इम्प्रूव करके ऑप्टिमाइज करके और भी बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको टच कंट्रोल का एक्सपीरियंस जो है और भी बेटर देखने को मिलता है। आपको काफी ज्यादा स्मूथ और स्टेबल परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर नीचे की साइड स्पेशल फीचर्स में। यहाँ पर दोस्तों आपको स्मार्ट साइड बार का फीचर्स देखने को मिलता है, जिसके अंदर आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको न्यू लेआउट या न्यू डिजाइन देखने को मिलता है। पहले दोस्तों स्मार्ट साइड बार को हाइड करने या शो करने का ऑप्शन जो है आपको कुछ इस टाइप से नेम लिखा हुआ साइड में बटन देखने को मिलता था, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपको न्यू लेआउट के रूप में देखने को मिलता है, जिसके थ्रू दोस्तों आप अपने साइड बार को ऑटो हाइड रखना है या डू नॉट हाइड करके रखना है, आपको यहाँ पर लेआउट के रूप में न्यू ऑप्शन देखने को मिल जाता है।
साथ ही दोस्तों यहीं पर स्पेशल फीचर्स में आपको सिंपल मोड देखने को मिल जाता है, जो कि आपको न्यू सिंपल मोड देखने को मिलता है। यहाँ पर दोस्तों आपको ट्यूटोरियल्स देखने को मिल जाता है, जिसके थ्रू दोस्तों आप सिंपल मोड को कैसे यूज करना है वो यहाँ पर सीख सकते हैं। तो आपको न्यू सिंपल मोड देखने को मिल जाता है, जो कि ट्यूटोरियल्स के साथ देखने को मिलता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो काफी अच्छा देखने को मिलता है। पहले से दोस्तों यहाँ पर काफी better battery backup, battery performance देखने को मिलता है। पहले दोस्तों कोई कोई यूजर को काफी बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ता था। थर्ड पार्टी कैमरा वगैरह यूज करने पर आपको काफी ज्यादा बैटरी कंज्यूम होता था, तो उसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको better battery backup, battery performance देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों इसका जो चार्जिंग स्पीड है वो भी सही देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों अगर आप चार्जिंग करते हैं तो आपको थोड़ा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं दोस्तों इसका जो गेम परफॉर्मेंस है वो पहले से काफी बेटर देखने को मिलता है। पहले दोस्तों गेम में लेगिंग इशू, जिटर इशू और बीच बीच में फ्रेम ड्रॉप इशू वगैरह देखने को मिलता था, जिसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है। अब दोस्तों अगर आप गेम खेलते हैं, गेम प्ले करते हैं तो आपको काफी स्मूथ और स्टेबल गेम प्ले देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अभी भी कोई कोई यूजर को अगर आप ज्यादा टाइम तक गेम प्ले करते हैं तो आपको लेगिंग इशू देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों ये प्रॉब्लम किसी किसी यूजर को ही है, सभी यूजर को नहीं है। साथ ही दोस्तों अगर आप कुछ ज्यादा टाइम तक गेम खेलते हैं तो आपको थोड़ा हीटिंग इशू और साथ ही थोड़ा फास्ट बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। लेकिन दोस्तों ओवरऑल जो गेम का परफॉर्मेंस है वो आपको काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों बात की जाए Oppo के सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट की, तो उसके लिए दोस्तों मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने Telegram ग्रुप का लिंक दिया है। आप वहां पर जाकर Oppo और Realme के काफी सारे सिस्टम एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अपडेट कर सकते हैं। यहां पर दोस्तों आपको ColorOS 14 based on Android 14 and Realme UI 5.0 based on Android 14 का काफी सारे सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट देखने को मिल जाएगा, जो कि लेटेस्ट वर्जन है, जिसे आप डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप ColorOS 14 बेस्ड ऑन एंड्रॉयड 14 का सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट करते हैं तो केयरफुली इंस्टॉल कीजिएगा। हो सकता है दोस्तों आपको कुछ प्रॉब्लम देखने को मिल जाए, जैसे कि ऐप्स क्रैशिंग इशू वगैरह देखने को मिल सकता है, तो आप केयरफुली इंस्टॉल कीजिएगा। अगर कुछ प्रॉब्लम आता है तो वो आपकी जवाबदारी होगी, तो इसके लिए आप अपने रिस्क में इंस्टॉल कीजिएगा। तो ये रहा दोस्तों इस अपडेट का फुल रिव्यू। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है, और अगर मिला है तो कौन-कौन से न्यू बग्स और फीचर्स देखने को मिले, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।